Hey guys, welcome to Tech with Aman. इस वीडियो में हम देखेंगे कि proxy क्या होती है एंड उसके हम कुछ Real world examples लेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि forward proxy क्या होती है एंड reverse proxy क्या होती है। मैं system design रिलेटेड काफ़ी वीडियोस बनाता रहता हूँ, तो आपको अगर उस टाइप का कंटेंट पसंद है प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग। एंड ये video system design interview playlist का पार्ट है, अगर आपको और वीडियोस देखनी है तो link in the description. So what is a proxy? So generally client server architecture में क्या होता है कि आपका एक क्लाइंट है एंड ये आपका Internet हो गया एंड ये आपका server होता है, ठीक है। क्लाइंट रिक्वेस्ट करता है एंड वो server के पास चली जाती है, server रिस्पॉन्ड करता है एंड Internet आपको रिटर्न कर देता है क्लाइंट को जो रिस्पॉन्स था। अभी proxy के अंदर क्या होता है कि क्लाइंट है जो हमारा, वो डायरेक्टली server को हिट नहीं करता, यहाँ पे अब बीच में एक proxy आ जाता है। तो जो भी क्लाइंट को रिक्वेस्ट करना होता है बेसिकली वो proxy को भेजता है एंड फिर proxy इस रिक्वेस्ट को Forward करता है server के पास एंड फिर रिटर्न करता है उसका रिस्पॉन्स एंड proxy फिर क्लाइंट को रिस्पॉन्स रिटर्न कर देता है। तो इस टाइप से चलता है। तो हमेशा बीच में एक proxy होगा, आप जब भी रिक्वेस्ट करेंगे वो proxy के पास जाएगी पहले एंड उसके बाद वो जाएगी server के पास, proxy डेलीगेट करेगा एंड server रिस्पॉन्ड करेगा एंड देन proxy आपका रिस्पॉन्स रिटर्न करेगा क्लाइंट को। अब इसमें क्या होता है कि बेसिकली ये proxy हो सकता है कि आप क्लाइंट के नेटवर्क के अंदर हो तो ये forward proxy हो जाती है, एंड अगर ये server के नेटवर्क के अंदर है तो ये reverse proxy हो जाती है। ये हम आगे वीडियो में देखेंगे। अभी कुछ Real world examples ले लेते हैं कि proxy कहाँ कहाँ होती है, जिससे कि हम इसको अच्छी तरह समझ पाएँ। सो, पहला एग्जाम्पल ले सकते हैं हम चेक का। सो, चेक के केस में क्या होता है कि आप, आपके पास पैसा है, लगा लो मेरे पास टेन थाउजेंड रुपीज़ है एंड मैंने आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ देने हैं। So instead of giving that money directly मैं क्या करता हूँ, आपको एक चेक दे देता हूँ। तो अब चेक पैसा तो नहीं है बट पैसे की proxy है एक तरह से। आप वो चेक बैंक में डालते हो एंड आपको पैसा मिल जाता है। सो मैंने डायरेक्टली पैसा नहीं दिया, एक proxy दी एंड उस proxy ने वो काम कर दिया। दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं हम कि लगा लो आपको आज क्लास जाने का मूड नहीं है एंड आप फ्रेंड को बोल देते हो कि यार मेरी proxy लगा देना। आपने कॉलेज में काफ़ी किया होगा, सही नहीं है बट होता है ऐसा। सो, आपका फ्रेंड गया, जब भी आपका रोल कॉल हुआ सो उसने आपकी जगह वहाँ पे प्रेजेंट बोल दिया। अब ये proxy हो गई, तो आप वहाँ पे नहीं थे बट आपकी प्रेजेंट लग गई, तो आपके बिहाफ पे काम हो गया, यही proxy होती है। तीसरा एग्जांपल लेते हैं हम प्री प्रोसेस्ड फाइल्स। जैसे आप सभी ने मे बी कभी वीडियो एडिटिंग की हो, तो आप मान लो एक एच डी वीडियो या फिर फोर के वीडियो आप एडिट कर रहे हो, तो आप एक्चुअली अगर मान लो आपका जो लैपटॉप है वो इतना परफॉर्मेंस हैवी नहीं है कि वो उस फाइल को डायरेक्टली एडिट कर सके। सो ये प्रोग्राम क्या करते हैं, आपको एक एच डी या फोर के वीडियो का जैसे सेवन ट्वेंटी पी का एक वो बना देंगे, proxy फाइल बना देंगे, ठीक है। तो उसी ही वीडियो का एक और वीडियो बन जाता है जो कि लो रेजोल्यूशन होता है, जिसको आपका लैपटॉप इजीली हैंडल कर सकता है। आप उसके अंदर एडिटिंग करते हैं, कट्स करते हैं, ट्रांजिशन लगाते हैं एंड उसके अंदर आप बेसिकली टेक्स्ट ऐड करते हैं, अलग अलग चीज़ें करते हैं एंड फाइनली आप रेंडर कर देते हैं उसको। तो अभी क्या हुआ कि आपने जो काम किया वो प्री प्रोसेस्ड फाइल के ऊपर काम किया, ये PROXY फाइल्स होती हैं, ठीक है। आपने एक्चुअल वीडियो को एडिट नहीं किया, आपके प्रोग्राम ने कुछ कॉन्फ़िग बना दी कि हाँ इस उस ओरिजिनल वीडियो को ऐसे एडिट करना है। तो आप जब भी रेंडर करोगे तो आपकी ओरिजिनल वीडियो रेंडर होगी, उसके ऊपर वही ट्रांसफॉर्मेशंस वही एक्शंस लगेंगे जो आपके PROXY के ऊपर आपने एडिट करते टाइम लगाए थे। इसीलिए आपने देखा होगा कि आप एडिट करते हो तो लाइव एडिट कर सकते हो, बट आप रेंडरिंग करने बैठते हो तो वो रेंडरिंग आपका आधा घंटा ले जाती है, क्योंकि ओरिजिनल फाइल्स के ऊपर हो रही होती है वो, एंड वो टाइम कंज्यूमिंग है। आपका सीपीयू है जो वो इतना लोड नहीं ले सकता, वो उनको प्रोसेस नहीं कर सकता, तो इसीलिए वहाँ पे यूज़ करते हैं हम। ये भी एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है PROXY का। आइए नेक्स्ट देखते हैं कि Forward Proxy क्या होती है। तो मैंने बताया था कि Forward या Reverse Proxy डिपेंड करता है कि आपकी PROXY कहाँ पे है, कौन से नेटवर्क के अंदर है। अभी मेरी ये PROXY है, जो PROXY server है ये वाला, ये है क्लाइंट के नेटवर्क के अंदर, ठीक है। ये हमारे क्लाइंट है। अब ये क्लाइंट कौन हो सकता है, क्लाइंट का नेटवर्क क्या मतलब है? बेसिकली लगा लो आपकी कोई ऑर्गेनाइजेशन है, आप किसी कॉलेज में हो, स्कूल में हो, सो वहाँ पे क्या होता है कि आप एक नेटवर्क के अंदर होते हो। तो ये जो नेटवर्क के अंदर है आप, यहाँ पे एक PROXY होती है। अब जब भी आप रिक्वेस्ट करेंगे तो जैसे आपने फ़ोन से किया या लैपटॉप से रिक्वेस्ट किया तो वो रिक्वेस्ट पहले जाएगी PROXY के पास एंड फिर उसके बाद वो PROXY उसको Forward करेगा Internet के पास एंड Internet से फिर आपके server के पास जाएगी एंड फिर वहाँ से रिस्पॉन्स आएगा अपने पास। तो ये Internet से होता हुआ PROXY के पास रिस्पॉन्स आया एंड जिसने भी रिक्वेस्ट किया था उसको PROXY रिस्पॉन्स दे देगी, ठीक है। इस तरह से काम करता है। तो यहाँ पे जो भी रिक्वेस्ट जाएगी वो आपका जो नेटवर्क प्रोवाइडर है वहाँ पे जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है, वो ऐसे कॉन्फ़िगर कर देता है कि मेरी रिक्वेस्ट सारी PROXY के थ्रू ही जाए, कोई भी डायरेक्टली मैं एक्सेस ही ना कर पाऊँ कुछ भी। तो ऐसा काफ़ी होता है कि जो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट्स होते हैं, जैसे कि आपके ऑफिसेज हो गए, उनके अंदर काफ़ी कंट्रोल्ड होता है, उनकी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं कि ये साइट नहीं खुलनी चाहिए, वो नहीं खुलना चाहिए, तो ये सब PROXY के थ्रू कंट्रोल किया जा सकता है। इसके थोड़े कुछ फ़ायदे देख लेते हैं Forward Proxy के। सो इसमें क्या हो सकता है कि आप ब्लॉक्ड वेबसाइट्स होती हैं उनको बाईपास कर सकते हैं। जैसे मान लो आपकी कंपनी ने क्या है फायरवॉल के ऊपर रूल्स लगा रखे हैं कि भाई मान लो मेरा फेसबुक डॉट कॉम नहीं खुलेगा। अब आईटी के बंदे ठहरे आप, आप समझदार हो, स्मार्ट हो, तो आपने क्या किया एक PROXY server सेटअप कर दिया, उसको फुल Internet एक्सेस थी। लगा लो आपने क्लाउड के अंदर एक वीएम बनाया एंड उसको फुल Internet एक्सेस थी, आपने उसके अंदर एक PROXY कन्फिगर कर दी एंड आप जब भी रिक्वेस्ट कर रहे हो आप उस PROXY को हिट कर रहे हो। बेसिकली ये आपका कंप्यूटर है एंड ये क्लाउड के अंदर बेसिकली एक वीएम बना दिया एंड इसको फुल Internet एक्सेस है। आप जब भी कनेक्ट करोगे यहाँ पे करोगे एंड ये फिर Internet को एक्सेस कर देगा। तो इस तरह से आप जैसे फेसबुक डॉट कॉम ओपन कर सकते हो। एंड ये आपका जो ब्लॉकिंग है ये क्योंकि सिंस ये आपके नेटवर्क के अंदर होगा तो आपके जो फायरवॉल है उसने इसको ब्लॉक नहीं किया होगा एंड रूल्स हो सकते हैं कि वीएम Internet से कनेक्ट कर सकता है, तो इस टाइप से आप यूज़ कर पाओगे। Next benefit will be caching. So अब यहाँ पे क्या है कि काफ़ी लोग, काफ़ी डिवाइसेस सेम टाइप के साइट्स को यूज़ कर रहे होंगे, जैसे कि लगा लो जीरा यूज़ कर रहे हैं, विकी यूज़ कर रहे हैं। तो ये साइट्स क्या कर सकती हैं, ये सब कैश की जा सकती हैं इस PROXY लेयर पे, ठीक है। तो मैंने जो भी हिट किया तो वो PROXY लेयर पे कैश कर लिया उसने। मान लो मैंने जीरा खोला तो उसने जो भी स्टैटिक फाइल्स थी PROXY ने वो सारी अपने वहाँ पे स्टोर कर ली, ठीक है। अब मान लो आप जीरा खोल रहे हो तो आप जो स्टैटिकली स्टोर्ड फाइल्स होंगी वो ही सर्व कर दी जाएंगी। हो सकता है कि मैं server पे जाऊँ भी ना कुछ रिक्वेस्ट के लिए। तो ये काफ़ी अच्छी कैशिंग कर देता है, नेटवर्क बैंडविड्थ बचाता है proxy servers. Next is security. तो यहाँ पे सिक्योरिटी में काफ़ी हेल्प करता है आपका PROXY server. सो क्या होता है कि जो भी आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं वो PROXY server पे जा रही है। अब PROXY, अब बाहर बाहर दुनिया को क्या लग रहा है कि PROXY server से आ रही है सारी रिक्वेस्ट, मैं जो भी हिट कर रहा हूँ वो PROXY, बाहर के नेटवर्क को यही दिख रहा है कि PROXY जो server है उनको ये भी नहीं पता है वो PROXY server है कि एक server से आ रही है। तो मैं जो भी रिक्वेस्ट करूँगा उस server पे जाएंगी और वहाँ से फिर Internet के पास जाएंगी। तो मेरे आईपी हो गया, मेरा मैक हो गया, ये सब कुछ हाइड हो गया, क्योंकि जो भी रिक्वेस्ट जा रही है वो एक्चुअली डेलीगेट हो रही है PROXY server के थ्रू। तो मेरा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फायदा हो जाता है सिक्योरिटी में, क्योंकि मेरी आइडेंटिटी वगैरह वो सब हाइड हो गई। अब अटैकर्स बाहर से अटैक नहीं कर सकते इन चीज़ों पे। Next is content filtering. So लगा लो कि आपके ऑर्गेनाइजेशन ने PROXY सेटअप कर दी, अब वो कंटेंट फिल्टर कर सकते हैं। जैसे वो चाहते नहीं कि भाई मान लो बंदे जॉब ढूंढे तो वो नौकरी डॉट कॉम हो गया, लिंक्डइन हो गया, इनको ब्लॉक कर सकते हैं। एंड सोशल मीडिया साइट्स नहीं चाहते कि भाई लोग सोशल मीडिया यूज़ करें, क्योंकि प्रोडक्टिविटी हो सकता है कुछ ऑर्गेनाइजेशन में इस टाइप का काम हो कि भाई वो प्रोडक्टिविटी लो करती हुई चीज़ें, तो ये चीज़ें भी ब्लॉक की जा सकती हैं PROXY server के थ्रू। आप यहाँ पे कंटेंट फिल्टरिंग कर सकते हैं किसी भी बेसिस पे, हेडर्स के बेसिस पे, होस्ट के बेसिस पे, आईपी के बेसिस पे, एनीथिंग लाइक मोस्टली सब टाइप के आप फिल्टरिंग यहाँ पे लगा सकते हैं। सो ये भी एक अच्छा फ़ायदा होता है। सो Forward Proxy में एक और एग्जांपल हो सकता है कि एक और लेयर पे हम इसको डाल सकते हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे server है, इसके सामने मैंने एक PROXY रख दी। सिंस मेरा server एक क्लाइंट है एंड यहाँ पे मैंने PROXY रख दी अपने नेटवर्क के अंदर, ठीक है। तो जनरली क्या होता है कि जो हमारे सिक्योर क्लाउड्स होते हैं उनके अंदर Internet एक्सेस नहीं होती। अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि मेरे को Internet एक्सेस चाहिए तो मैं कैसे प्रोवाइड करूँगा मेरे सर्वर्स को, उसके लिए कई बार क्या करते हैं हम एक PROXY server सेटअप कर देते हैं। इसको Internet की एक्सेस होती है, ये Internet के थ्रू जाके मेरे क्लाउड के अंदर है, बट मैंने उसको एक्सेस नहीं दी हुई बाहर की Internet एक्सेस। तो हम यहाँ पे एक PROXY सेटअप कर देते हैं। तो मेरे जो भी server होता है उसको मान लो गूगल डॉट कॉम से कुछ लेके आना है तो वो PROXY के पास जाएगा एंड PROXY फिर वो रिक्वेस्ट Forward करता है गूगल के पास। तो इससे क्या होता है कि मेरा जो इंटरनल server का इंफ्रा होता है वो मैं बाहर एक्सपोज नहीं करता, सारा एक बस एक PROXY server एक्सपोज हो रखा होता है। प्लस यहाँ से मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, ठीक है। मान लो किसी ने मेरे server को अपने कंट्रोल में ले लिया, अब क्या है कि वो कुछ मिलिशियस करना चाहता है, बट मैंने एक PROXY लगाई हुई है, यहाँ पे मैंने गूगल ही अलाउ किया हुआ है, कुछ अलाउ है ही नहीं, उसको Internet की एक्सेस है नहीं। तो अब ये क्या होगा कि वो कुछ कर नहीं पाएगा बंदा, क्योंकि यहाँ पे लिमिटेड एक्सेस है। तो ये PROXY का ये भी यूज होता है। यहाँ पे क्या है, मेरा server एक क्लाइंट हो गया, सिंस है मेरे आर्किटेक्चर के अंदर ही, थोड़ा कंफ्यूजिंग लगेगा, बट ये एक Forward Proxy का एक और एग्जाम्पल है। नेक्स्ट हमारा आ जाता है Reverse Proxy. सो अब Reverse Proxy में क्या होता है कि जो हमारा बेसिकली PROXY server था वो चला गया server के पास। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे।
Internet है एंड क्लाइंट्स है हमारे। सो जो भी क्लाइंट रिक्वेस्ट कर रहा है वो पहले Internet के पास जा रही है, Internet reverse proxy को दे रहा है वो रिक्वेस्ट एंड reverse proxy फिर server के पास भेज रहा है उसको। तो हमारा ये जो reverse proxy जो proxy है वो हमारा जो server है उसके नेटवर्क के अंदर चला गया अभी, ठीक है, अभी ये क्लाउड के अंदर चला गया बेसिकली। सो इसे ही reverse proxy बोलते हैं। सो आइए कुछ बेनिफिट्स देख लेते हैं reverse proxy के। पहला बेनिफिट है लोड बैलेंसिंग कैपेबिलिटी देता है reverse proxy. सो इसमें क्या होता है कि बेसिकली जो भी आपका proxy server आपने लगाया हुआ है ये लोड बैलेंसिंग की तरह यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। मैंने मान लो स्लैश ए पी आई है जो मेरा एंड पॉइंट है वो इस server पे डाल दिया, ठीक है। मैं हो सकता है कि मैंने स्लैश कंटेंट है इसको एक दूसरा server है उसके ऊपर भेज दिया मैंने, ठीक है। तो ये reverse proxy के अंदर हम कर सकते हैं। तो जो भी रिक्वेस्ट आई proxy के अंदर तो proxy बेस्ड ऑन पाथ उस रिक्वेस्ट को अलग अलग सर्वर्स के पास भेज सकता है, ठीक है। यही काम लोड बैलेंसर भी कर सकता है, बट सिंस हम छोटे स्केल पे इसको भी यूज़ कर सकते हैं reverse proxy को पर रिक्वेस्ट फॉरवर्डिंग इधर उधर। कैशिंग कैपेबिलिटी, अब सेम यहाँ पे भी कैशिंग की जा सकती है। मान लो जितनी भी रिक्वेस्ट आ रही है वो आनी तो इस server पे ही है। मान लो मेरी कोई वर्डप्रेस साइट है, लगा लो छोटा सा एग्जांपल है, वर्डप्रेस साइट है, उसके सामने मैंने proxy server लगा दिया। सो मैं यहाँ पे कैशिंग कर सकता हूँ कि इस टाइप की चीज़ों को कैश कर लो। तो जब भी मेरे पास रिक्वेस्ट आएगी वो proxy server अपने पास कैश कर लेगा। अब हो सकता है कि एक ही टाइप की रिक्वेस्ट आ रही हूँ, सारी स्टैटिक फाइल्स के लिए आ रही हूँ, तो मेरा reverse proxy क्या करेगा, यहीं से ही सर्व कर देगा। मतलब वो server के पास रिक्वेस्ट भेजेगा ही नहीं, वहीं से अपने पास से ही रिस्पॉन्स देके रिटर्न कर देगा। एंड इन जो भी हम कैश करेंगे चीज़ें उन सबका टीटीएल होगा, उसके बाद ऑब्वियसली वो एक्सपायर हो जाएंगे तो server के पास रिक्वेस्ट जाएंगे, दोबारा कैश फिल हो जाएगा इधर। इस टाइप से चलता है ये। Next is S S L termination. Since मैं proxy पे एस एस एल टर्मिनेशन भी कर सकता हूँ। तो एस एस एल टर्मिनेशन में क्या होता है, बेसिकली आपका H T T P S connection होता है एंड उस एच टी टी पी एस को डिक्रिप्ट करके हम अपने जो इंटरनल नेटवर्क होता है उसके अंदर एच टी टी पी भेजते हैं हम। तो हम क्या करते हैं, जो सर्टिफिकेट्स होते हैं बेसिकली वो यहीं पे कॉन्फ़िगर कर देते हैं reverse proxy के अंदर। तो जो भी H T T P S connection बना, यहाँ से एस एस एल टर्मिनेशन हुआ, यानी उसको एच टी टी पी एस से एच टी टी पी कर दिया एंड अंदर हमारे सर्वर्स में एच टी टी पी चलता है। तो इससे क्या है कि हमारा एक ही जगह सारी जो भी डिक्रिप्शन का जो, क्योंकि ये एक सीपीयू इंटेंसिव होता है थोड़ा, तो जो भी डिक्रिप्शन होने होते हैं वो सारे proxy लेवल पे हो जाते हैं एंड आगे सारा एच टी टी पी कनेक्शन अंदर चलता है, क्योंकि ये मेरा कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट होता है ये पूरा, इसके अंदर मैं एच टी टी पी चला सकता हूँ, कोई इशू नहीं है उस चीज़ में। सो ये एस एस एल टर्मिनेशन में भी काफ़ी हेल्प करता है। Next is security. So basically since मैं यहाँ पे मल्टीपल server चला सकता हूँ, स्लैश ए पी आई किसी और server से सर्व कर सकता हूँ, स्लैश कंटेंट किसी और server से, एंड सामने Internet को लगेगा कि हाँ एक ही server से आ रहा है, ये जो proxy server है इसी से आ रहा है सारा रिस्पॉन्स। तो मेरी जो इंटरनल आर्किटेक्चर है बेसिकली एक तरह से इंटरनल जो काम करने का तरीका है मेरे सर्वर्स का, वो सब हिडन है आउटसाइड वर्ल्ड से। तो ये भी एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है जो reverse proxy है वो हमें। तो आज के video में इतना ही। अगर आपको video अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, चैनल को काफ़ी हेल्प करता है। Thank you.